प्यारे बच्चों, आप सभी का स्वागत है प्रथम कक्षा के ई लर्निंग लाइव हिंदी की कक्षा में। बच्चों, आज मैं बताने वाली हूँ आपको आपका प्रोजेक्ट वर्क यानी परियोजना कार्य क्या है, ठीक है? प्रोजेक्ट वर्क तो आप लोग ध्यान से सुनिए और हो सके तो आप इसे लिख भी सकते हैं, ठीक है? तो आप लोगों को कार्य करना है प्रोजेक्ट वर्क में, परियोजना वर्क में, परियोजना कार्य में करना है आप लोगों को। A six paper A six paper में ए सिक्स पेपर में आपको आपकी जो कविता है पगड़ी वो लिखनी है, ठीक है? ए सिक्स पेपर में आपको पगड़ी कविता लिखनी है, जिस प्रकार से आ, किताब में दी गई है पगड़ी कविता, उसी तरह आपको पगड़ी कविता लिखनी है। जैसे आप देख सकते हो इस पुस्तक में पगड़ी और दो पंक्तियाँ हैं पगड़ी कविता की, इन दोनों को इसी तरह से खूबसूरत हैंडराइटिंग में लिखनी है। और आपको क्या करना है, लिखने से पहले ऊपर लिखना है पगड़ी, ठीक है, जो हमारा पार्ट है पगड़ी, और पगड़ी के नीचे पगड़ी की चित्र बनानी है। तो आप लोग देख सकते हैं पगड़ी की चित्र देख पा रहे हैं बच्चे, आप देख पा रहे हैं? हाँ, तो क्या करना है, सबसे पहले हमें पगड़ी टॉप में लिखनी है ए सिक्स पेज में। उसके बाद क्या करना है, इसके नीचे ही पगड़ी की चित्र बनानी है, ठीक है, पगड़ी की चित्र बनानी है। उसके बाद क्या करना है, जैसे आप देख सकते हैं ये पगड़ी है, आप लोग नेट से सर्च करके बहुत सारी पगड़ियाँ होती हैं, वहाँ से भी आप लोग पगड़ी की चित्र बना सकते हैं। और उसके बाद क्या करना है, आप नेट में देख सकते हैं कि वहाँ बहुत सारे रंगों की पगड़ियाँ होती है, तो आप उन पगड़ियों में रंग भी भर सकते हैं। तो आप एक पगड़ी भी बना सकते हैं, दो या बहुत सारी पगड़ियाँ भी बना सकते हैं, खूबसूरत पगड़ियाँ, ठीक है। फिर उसके बाद क्या करना है, चित्र बनाकर पगड़ी में रंग भरने हैं, ठीक है, रंग भरने हैं यानी कलर करना है पगड़ी को।
फिर उसके बाद क्या करना है, उसके बाद हमें सुंदर हैंडराइटिंग से पगड़ी कविता लिखनी है, ठीक है। तो आप लोग इसे स्केच पेन से भी लिख सकते हैं, हम सुंदर सुंदर कलमें होती हैं उनसे भी लिख सकते हैं। जितना सुंदर आप लोग लिख सकते हैं, डेकोरेट कर सकते हैं तो कीजिएगा, ठीक है। प्रोजेक्ट सबको समझ में आया बच्चों? आपको समझ में आया प्रोजेक्ट क्या है? सिर्फ ईशान को समझ में आया? सभी जवाब दीजिए मुझे। हाँ, सबसे पहले हमें क्या करना है, ए सिक्स पेपर लेनी है। फिर क्या करना है, टॉप में उसका क्या लिखना है, पगड़ी। पगड़ी लिखने के बाद पगड़ी की चित्र बनानी है। चित्र बनाने के बाद उसमें कलर भरने हैं, यानी रंग भरने हैं। उसके बाद हमें क्या करना है, पगड़ी कविता लिखनी है, ठीक है, देखकर सुंदर सी हैंडराइटिंग में, ठीक है। तो यह है आपका प्रोजेक्ट वर्क, ठीक है, इसे करके रखिएगा। अभी तो डेट नहीं दी गई है कब सबमिट करना है, फिर भी आप लोग यह कार्य करके रखिएगा, ठीक है बच्चों। सबको समझ में आया प्रोजेक्ट वर्क? किसे समझ में नहीं आया? चैट बॉक्स में लिखिए। किसे समझ में नहीं आया है प्रोजेक्ट? मिनाजुद्दीन। सबसे पहले हमें ए सिक्स पेपर लेनी है, ठीक है। ए सिक्स पेपर आपको मार्केट से मिल जाएगी। फिर क्या करना है, आ, जो हमारा प्रोजेक्ट वर्क है, आ, जो कि मैंने कहा हमारा जो पी टी टू का सिलेबस में से पहला कविता है आ, पगड़ी, तो क्या करना है, सबसे पहले हमें उस ए सिक्स पेज में क्या करना है, लिखना है पगड़ी। फिर उसके बाद पगड़ी की चित्र बनानी है। और मैंने क्या कहा, पगड़ी के चित्र बना सकते हैं एक, दो, तीन या तीन से अधिक। फिर चित्र बनाने के बाद हम लोग जब चित्र बनाते हैं, पिक्चर बनाते हैं, तो उसके बाद उसमें कलर्स भरते हैं, यानी रंग भरेंगे, ठीक है।
तो अलग अलग तरह की पगड़ियों के अलग अलग रंग भरेंगे, उससे क्या लगेगा, प्रोजेक्ट बहुत ही खूबसूरत लगेगा। फिर उसके बाद खूबसूरत हैंडराइटिंग से क्या करनी है, हमें पगड़ी कविता उसी ए सिक्स पेज में लिखनी है, ठीक है। तो समझ में आया अभी? हाँ, मतलब जितना बड़ा पेज रहेगा उतना ही खूबसूरत लगेगा। तो आप लोग ए फोर साइज पेज से बड़ा पेज भी ले सकते हैं, A six page. Yes, A six page या पेपर, ठीक है, उसमें यह प्रोजेक्ट कार्य करिएगा। अभी समझ में आया मिनाजुद्दीन? Okay, very good. तो आप लोग जितने जितना हो सके आप लोग डेकोरेशन कर सकते हैं कलरफुल पेज से, कलरफुल पेंसिल, कलर, ठीक है, आप लोग उसमें कुछ भी उपयोग कर सकते हैं, ठीक है। तो यह है आपका प्रोजेक्ट वर्क। आज आज हम लोग नेक्स्ट चैप्टर पढ़ेंगे आपके पीटी टू का अगला पार्ट हम लोग का है आ, पृष्ठ संख्या अस्सी निकालिए, page number eighty, page number eighty, page number eighty, chapter number twelve, पाठ बारह, गेंद बल्ला, ठीक है, गेंद बल्ला, गेंद बल्ला, page number eight zero eighty. सबने निकाला पृष्ठ संख्या अस्सी। आप लोगों ने पेज नंबर एट्टी निकाला। आज हम लोग नया पाठ पढ़ेंगे, गेंद और बल्ला। यह आपके पीटी टू का सिलेबस है।
निकाल लिए? ओके, चलिए तो इसका पठन करते हैं, गेंद और बल्ला। तो गेंद और बल्ला का अर्थ यहाँ पर क्या होगा? गेंद यानी यह एक खेलने की वस्तु है और बल्ला यानी जैसे हम लोग बोलते हैं बेट, बॉल एंड बेट, ठीक है, गेंद और बल्ला। तो बच्चों कोई बताएंगे कि गेंद और बल्ला से हम लोग कौन सा खेल खेलते हैं? गेंद और बल्ले से हम लोग कौन सा खेल खेलते हैं? वाह, वेरी गुड रिसान, क्रिकेट। क्या खेलते हैं? क्रिकेट। तो आज जो कहानी है वह क्या है? गेंद और बल्ले के ऊपर है, ठीक है। वेरी गुड अंशदीप, अंशिका। तो आज हम लोग गेंद और बल्ले के बारे में एक छोटी सी कहानी पढ़ेंगे। शायद आपको यह कहानी पसंद भी आए। यह कहानी क्या है, बहुत ही मज़ेदार है। चलिए पढ़ते हैं। पृष्ठ संख्या अस्सी देखिए। गेंद ने बल्ले से कहा, तुम मुझे क्यों मारते हो? गेंद ने बल्ले से क्या कहा कि तुम मुझे क्यों मारते हो? यानी जब क्रिकेट खेला खेला जाता है तब बल्ले के द्वारा गेंद की पिटाई की जाती है, है ना? उसे गेंद को बल्ले से मारा जाता है। इसी कारण यहाँ पर जो एक काल्पनिक कहानी है तो इसमें क्या कह रहा है गेंद बल्ले से कि तुम मुझे क्यों मारते हो? गेंद ने बल्ले से कहा कि तुम मुझे क्यों मारते हो, ठीक है। तब बल्ले ने, यानी जो बेट था उसने क्या कहा? बल्ले ने कहा, मारू नहीं तो खेल कैसे हो? तभी बल्ले ने जवाब दिया, अगर मैं तुम्हें नहीं मारूंगा तो हमारा खेल कैसे होगा? क्योंकि जब बल्ले को, बल्ले से गेंद को मारा जाता है तभी हमारा क्रिकेट मैच होता है। अगर गेंद को बल्ले द्वारा नहीं मारा जाए तो खेल कैसे हो? तो यह बात बल्ले ने गेंद से कहा, अगर मैं तुम्हें नहीं मारूंगा तो खेल कैसे होगा? तब गेंद जब बल्ले के पास आई तो उसने उसे ज़ोर से मारा। तो फिर क्रिकेट यानी खेल शुरू हो गई। जैसे ही गेंद बल्ले के पास आ, आती है तब बल्ला उसे ज़ोर से मारता है है ना। जब हम लोग क्रिकेट खेलते हैं तो क्या करते हैं, जब हमारे पास बल्ला होता है और गेंद सामने आती है तब हम उसे ज़ोर से मारते हैं, है ना। फिर इसमें भी बल्ला गेंद को ज़ोर से मारता है। फिर क्या होता है, गेंद कुदकती फुदकती दूर जाकर एक झाड़ी में छिप गई। जैसे ही बल्ले ने गेंद को मारा तो क्या हुआ, गेंद कुदकती फुदकती यानी उछलती कूदती कहाँ पहुँच गई, एक झाड़ी में पहुँच गई जहाँ बहुत सारे पेड़ पौधे थे, जिसके वो झाड़ी ऐसी होती है जिससे क्या होता है, उसके अंदर क्या है वो देख नहीं सकते। तो वह गेंद क्या करती है, झाड़ी में जाकर छिप जाती है, ठीक है, झाड़ी में जाकर छिप गई। अब आइए पृष्ठ संख्या इक्यासी, पेज नंबर 81, ठीक है। फिर क्या हुआ, बल्ला उसे ढूंढता रहा, ढूंढता रहा, ढूंढते ढूंढते शाम हो गई, ठीक है। जैसे ही गेंद झाड़ी में छिप गई तो क्या हुआ, बल्ला उसे ढूँढने निकल गया यानी खोजने लगा। वो इधर ढूंढा उधर ढूंढा लेकिन गेंद नहीं मिली। और ढूंढते ढूंढते क्या हो गया, ढूंढते ढूंढते शाम हो गई, ठीक है। जैसे ही शाम होती है धीरे धीरे क्या होता है, अंधेरा छाने लगता है। तो गेंद फिर उसके बाद अंधेरा घिरने लगा, घिरने लगा यानी धीरे धीरे अंधेरा छाने लगा, बढ़ने लगा। गेंद खुश थी कि बल्ला परेशान हो रहा है। अब गेंद तो खुश थी क्योंकि वो छुपी हुई थी। जब हम लोग लुक्का छुपी खेलते हैं बच्चों तो क्या होता है, एक व्यक्ति सारे लोगों को ढूंढता है, सारे व्यक्तियों को ढूंढता है, सारे लोग छुप जाते हैं और एक व्यक्ति ढूंढता है तो वह व्यक्ति क्या होता है, ढूंढते ढूंढते लुका छुपी में वो तो परेशान हो जाता है। उसी तरह यहाँ गेंद छिप जाती है, छिप के बैठी रहती है और बल्ला बेचारा उसे ढूंढता रहता, कभी इधर कभी उधर, तो उसे गेंद तो मिलती नहीं। धीरे धीरे क्या होता, अंधेरा छा जाता है। फिर उसके बाद बल्ला परेशान हो जाता है, बल्ला निराश होकर लौट चला। फिर उसके बाद क्या होता है, वो इतना ढूंढता है कि परेशान हो, हो जाता है, परेशानी में आकर वो दुखी हो जाता है, निराश हो जाता है और वो आ, क्या बोलता है, मतलब वो वहाँ से चला जाता है, यानी जाने ही वाला होता है। तब क्या होता है, तभी गेंद ने झाड़ी में से चिल्ला कर कहा, मैं यहाँ हूँ, आओ मुझे ले लो। तभी गेंद ने आ, क्या कहा बल्ले से कि मैं यहाँ हूँ। वो झाड़ी से चिल्लाई और बोली मैं यहाँ हूँ, यानी मैं यहाँ पर हूँ झाड़ी के पीछे, आओ मुझे ले लो। और वो गेंद गेंद बल्ले से कहती है कि आओ और मुझे ले जाओ। बल्ले ने उसे झाड़ी के नीचे से खींचकर उठा लिया। फिर बल्ले ने उसकी आवाज़ सुनी और उसके पास गया और उसे झाड़ी से क्या किया, खींचकर, यानी उसे खींचा और उठा लिया, यानी जाकर अपने पास ले लिया, ठीक है। फिर गेंद ने कहा, देखो अब मुझे मारना मत। फिर वह गेंद बल्ले से कहती है कि देखो अब मुझे मत मारना। क्यों कहती है? क्योंकि वह मार, बल्ला उसे मारता है तो वो दूर जाकर छिप जाती है और उसे परेशान करती है, और जब वो मिल जाती है तब गेंद बल्ले से कहती है कि अब मुझे मत मारना, नहीं तो फिर से मैं झाड़ी में छिप जाऊंगी। ठीक है, तो यह थी आपकी एक प्यारी सी कहानी गेंद और बल्ला। तो बच्चों, आपको यह कहानी पसंद आई? ओके, सभी को पसंद आई कहानी? किसी को कोई क्वेश्चन पूछना है मुझसे? कुछ प्रश्न करने हैं?
नहीं। ओके, तो आप लोग इस कहानी को घर पर पढ़िएगा और नेक्स्ट क्लास में यानी अगली कक्षा में मैं इसके कुछ प्रश्न उत्तर कराऊंगी, ठीक है? तो आज के लिए यहीं तक, फिर मिलते हैं अगली कक्षा में। धन्यवाद।